नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आप ही के YouTube channel RMS fantasy में। फ्रेंड, अगर आप grand league विन करना चाहते हैं तो इसका मैं आपको प्रूफ के साथ मात्र दो ऐसे सूत्र बताऊंगा जिसके बिना आप जो है grand league नहीं जीत सकते हैं। वो भी मैं प्रूफ के साथ दिखाऊंगा। ओ ओ फ्रेंड, पिछला जो मैच हुआ था इंडिया का, इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेलिया का, उसका जो मैं आपको प्रूफ दिखा रहा हूँ। आप उस रास्ते जो मैं रास्ता बता रहा हूँ वो रास्ते का अगर आप अनुसार चलते हैं तो निश्चित ही grand league विन कर पाएंगे। तो वीडियो के साथ बने रहिएगा, वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। देखिए फ्रेंड, कोई सा भी grand league के लिए कोई सा भी मैच हो, अगर आप विन करना चाहते हैं तो बस आप वो दो टिप्स को जो है आप फॉलो कीजिएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड, हम चलते हैं वहाँ पे जो पिछला मैच हुआ था, अब आपको हम वहाँ पे यहाँ पे देखिए फ्रेंड, पहला मैं आपको सूत्र यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। अब देखिए, हम यहाँ पे प्रूफ के साथ यहाँ पे हम जो है टीम जो सेलेक्ट किया, प्रूफ के साथ हम आपको दिखा रहे हैं टीम को किस प्रकार से सेलेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे देखिए टीम को किस प्रकार से सेलेक्ट करना चाहिए, यहाँ से आप गिनती कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से आप यहाँ से गिनती कीजिए। यहाँ पे देख रहे हैं ये हार्दिक पांड्या सबसे हाई लोगों ने सेलेक्ट किया है हार्दिक पांड्या को। उसके बाद यहाँ से नीचे तक जाएंगे ईशान किशन तक, मेरा पूरा परफेक्ट टीम था grand league का। जैसे कि देखिए मैं हार्दिक पांड्या को रखा हूँ, विराट कोहली को नहीं रखा हूँ और विराट कोहली फ्लॉप हो गया है। फिर देखिए मैं शुभमन गिल को रखा हूँ, चला है, स्मिथ को नहीं रखा हूँ, स्मिथ फ्लॉप हो गया है। यही नहीं, आप देखिए यहाँ पे जडेजा को देखिए, जडेजा को हम कप्तान बनाए हैं, मैक्सवेल को मैं नहीं रखा हूँ, मैक्सवेल फ्लॉप हो गया है। उसके आगे यहाँ पे आप देखिए, उसके आगे यहाँ तक आप देखिए मेरा टीम यहाँ तक पूरा जो है grand league के अनुसार पूरा सौ परसेंट सही गया है। उसके बाद मैं सिराज को रखा हूँ, एडम जंपा फ्लॉप हो गया है, एडम जंपा को हम नहीं रखे हैं, एडम जंपा फ्लॉप हो गया है। उसके बाद देखिए हम के एल राहुल को रखे, ईशान किशन फ्लॉप हो गया है, ईशान किशन को हम नहीं रखे। यानी grand league का आप देखिए यहाँ से आप प्लेयर को गिनती कीजिए, एक दो गिनती कीजिए कौन कौन से जो परसेंटेज हाई परसेंटेज के जो प्लेयर है जो फ्लॉप हुए। उसमें देखिए विराट कोहली एक है, स्मिथ दो है, मैक्सवेल तीन है, एडम जंपा चार है और उसके बाद एक प्लेयर आप देखेंगे तो है ईशान किशन। यानी कि पांच प्लेयर पांच प्लेयर हाई परसेंटेज के थे और वो पांचों प्लेयर को हम नहीं रखे। और यहाँ पे देखिए grand league का लक देखिए कि वो पांचों जो है फ्लॉप हो गए हैं, पांचों के पांचों फ्लॉप हो गए। यहाँ तक कि मेरा कप्तान जडेजा भी वर्क किया है। अब देखिए ये जो है मात्र एक टीम है, मात्र एक टीम है, ठीक है। इसके अनुसार अगर पाँच से छः टीम अगर लगा देते हम सेम तो कुछ और रिजल्ट होता। अब कहने का मतलब है, देखिए grand league का जीतने का मात्र दो सूत्र मैं बता रहा हूँ, जिसमें एक सूत्र तो ये हो गया कि आपको हाई परसेंटेज का जो प्लेयर है, जैसे देखिए विराट कोहली, स्मिथ, मैक्सवेल, इन पे आपको रिस्क लेना पड़ेगा। कितने प्लेयर पे? कम से कम चार से पाँच प्लेयर पे आपको रिस्क लेना होगा। हाई परसेंटेज के चार से पाँच प्लेयर पे आपको रिस्क लेना होगा। कम से कम पाँच नहीं लेना चाहते हैं तो चार प्लेयर तो आपको रिस्क लेना होगा, तभी आप grand league जीतेंगे। रूल नंबर वन यही कहता है कि आपको हाई परसेंटेज के चार प्लेयर ड्रॉप करना है, ड्रॉप करना है, तभी आपको जीत पाएंगे। अब रूल नंबर टू समझिए। रूल नंबर टू के अनुसार उसमें जो है हमारा सही सेट नहीं हुआ है। ऐसा नहीं है कि अभी रूल नंबर टू को हम दिखाते हैं। रूल नंबर टू समझिए। रूल नंबर टू के अनुसार ये है कि आपको चार प्लेयर हाई परसेंटेज के अगर आप ड्रॉप किए हैं तो चार प्लेयर आपको लो परसेंटेज के लेने हैं, चार प्लेयर आपको लो परसेंटेज के लेने हैं, ठीक है। अभी उसको हम दिखाते हैं। देखिए वो भले ही हमारा लो लो परसेंटेज हम उठाए थे प्लेयर, वो वर्क नहीं किया है, ठीक है। लो परसेंटेज का प्लेयर उठाए थे, आपके सामने ये है, हम शार्दुल ठाकुर को उठाए थे, सत्रह परसेंट लोगों ने लिया है। सी ने बॉट को उठाए थे, अट्ठारह परसेंट लोगों ने लिया है। लविशाने को उठाए थे, टी हिट को उठाए थे। ये हमारा चार प्लेयर लो परसेंटेज के थे, ठीक है। अब हमारे लक के अनुसार ये चारों जो है नहीं चल पाए, लेकिन हम जो है grand league के जो रास्ता है उस रास्ते के अनुसार ही चले हैं, ऐसे नहीं कि रास्ते से बाहर हैं। अगर हम उसके अनुसार हमारा अगर ये प्लेयर चुना जाता है, ये प्लेयर चुना जाता है, ये प्लेयर चुना जाता, तो हमारे टीम का कुछ और रिजल्ट होता grand league का। मैंने ऊपर का तो सेट कर लिया था, लेकिन लो परसेंटेज में हमने हमारा लक के अनुसार वो नहीं चल पाया। लेकिन हम तो चुने थे, हमारे हम तो वो वैसे ही चुने थे, जो grand league का जो रास्ता है वैसे ही हम टीम बनाए थे। तो कहने का यही मतलब है कि अगर इस टिप्स के अनुसार वो जो है हमने टॉप ऑर्डर को फ्लॉप किया है, तो टॉप ऑर्डर वो सभी मैचेज में हमने अगर टारगेट किया है कि ये ये प्लेयर नहीं चलेगा, इसको इसको हमको नहीं लेना है, तो सभी मैचेज में हम उसको ड्रॉप करते। और लो परसेंटेज पे हमको क्या करना था, कॉम्बिनेशन तैयार करना था। जैसे कि मान लीजिए एक मैच में हम अगर मार्कस स्टोनिस को, जैसे कि टी हिट को यहाँ पे हम देख रहे हैं, टी हिट को लिए हैं, तो उसके जगह पे हमको प्लेयर को चेंजेज करना चाहिए था। लविशाने को लिए थे तो यहाँ पे चेंजेज करना चाहिए था, जे इंग्लिश को लेना चाहिए था, ठीक है। इस तरह से ये जो चार प्लेयर थे इस सभी को जो है हर एक टीम में बस रोटेशन करना था, जो कि हम नहीं किए। मात्र जो है यही समझ गए कि हमने जो चुना है वही जो है हमारा चलने वाला है, ठीक है। तो देखिए स्टार्क को हम यहाँ पे रखे हैं और यहाँ पे हमारा जो लो परसेंटेज में एक देखेंगे स्टार्क को हम यहाँ पे रखे हुए हैं, लेकिन हमारा लो परसेंटेज में मार्श, स्टोनिस, यादव और समी ये जो है प्लेयर नहीं चले हैं। अगर ये, ये, ये प्लेयर हमारे टीम में रहते तो हमारे grand league का कुछ अलग रिजल्ट मिलता। तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बस यही समझा रहा हूँ कि आप हाई परसेंटेज के प्लेयर को ड्रॉप कीजिए, उसको मत रखिए और लो परसेंटेज पे आप ध्यान दीजिए। लो परसेंटेज के प्लेयर को जो है आप रोटेट कीजिए, रोटेट ऐसा नहीं है, देखिए grand league एक लक भी है, तो एक टीम लगाए हैं तो ये अब मत सोच लीजिएगा वो चारों जो हमने लो परसेंटेज के प्लेयर लिए हैं चारों चल ही जाएंगे। और फिर आपको वो दूसरे टीम में वो उसको ट्राई करना है, कहीं वो फ्लॉप हो गया तो दूसरे टीम में वर्क किया, फिर उसी को जो है तीसरे टीम में आपको अप्लाई करना है, तीसरा वाला वर्क करेगा, दूसरा फ्लॉप हुआ तो तीसरा वर्क करेगा, तीसरा फ्लॉप हुआ तो चौथा वर्क करेगा। तो इस प्रकार से आप जो है चार पांच टीम लगाना है जिसमें लो परसेंटेज के प्लेयर को रोटेशन पे डालना है और हाई परसेंटेज का जो प्लेयर है वो सभी मैचेज में ड्रॉप चाहिए, सभी मैचेज में जितने भी मैच चल रहे हैं सब में ड्रॉप कीजिए। हमको जो भी रोटेशन करना है लो प्लेयर के लो परसेंटेज उसको रोटेशन करना है। जो प्लेयर चले हैं उसका देखिए यहाँ पे देखिए सत्ताईस परसेंट, चौंतीस परसेंट, छत्तीस परसेंट ये प्लेयर चले हैं, बयालीस परसेंट, चालीस परसेंट, ठीक है। और ये जो ये लो परसेंटेज का तो आप जो है उठा सकते हैं, मतलब समझिए कि लो परसेंटेज का एक तरह से सोच सकते हैं कि ये ये चलेगा परसेंटेज के हिसाब से। सबसे ज़्यादा दिक्कत है फ्रेंड हाई परसेंटेज के प्लेयर को ड्रॉप करना सबसे ज़्यादा दिक्कत है। कौन सा प्लेयर फ्लॉप होगा किसी को मालूम है क्या, कौन सा प्लेयर फ्लॉप होगा? लो परसेंटेज में आप जो है रोटेशन कर सकते हैं कि हाँ हाँ ये अंदाज़ा लगा सकते हैं परसेंटेज, लेकिन क्या किसी को पता था कि विराट कोहली चल फ्लॉप होगा, स्मिथ फ्लॉप होगा, मैक्सवेल फ्लॉप होगा, एडम जंपा फ्लॉप होगा और यहाँ से देखिए ईशान किशन फ्लॉप होगा। यानी हम लाइन से ये सारे प्लेयर पे टारगेट किए थे और सारे सही निकले हैं, सारे एकदम। ये एक ताजुब की बात है, देखेंगे तो ये इसको जो बोलते हैं स्किल, इसको हम बोलेंगे स्किल। ये सभी हाई परसेंटेज के प्लेयर को हमने ड्रॉप किया है और सभी वर्क कर गए। अब लो परसेंटेज का जो प्लेयर है उसको हमको बोलना है लक, वही लक मैटर करता है कि आपने चुना, वर्क किया या नहीं किया। ये हो गया स्किल। हाई परसेंटेज के प्लेयर को ड्रॉप करना एक स्किल है कि हम किसको ड्रॉप करें, क्या वो आउट होगा, क्या वो रन मारेगा या फ्लॉप होगा। ये बहुत बड़ा स्किल है, माइंडसेट है। लेकिन लो परसेंटेज को प्लेयर को उठाना एक लक है, आपने उठाया, काम करके बहुत ही अच्छा है, आप उस दिन grand league निकाल सकते हैं। वीडियो में मैं यही कहना चाहूँगा फ्रेंड कि मात्र दो सूत्र अपनाइए, एक हाई को ड्रॉप कीजिए और यहाँ से लो को उठाइए। तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।